नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel success Ramgarh में। दोस्तों, झारखंड में जो है बोकारो डिस्ट्रिक्ट के द्वारा मनरेगा की एक न्यू रिक्वायरमेंट की नोटिफिकेशन यहाँ पे जो है निकाली गई है। रिसेंटली में जो है इसकी एडवर्टाइजमेंट यहाँ पे जारी हुई, ठीक है दोस्तों। इसमें जो पोस्ट है कनीय अभियंता की पोस्ट है, लेखा सहायक की पोस्ट है, सहायक अभियंता की पोस्ट है। तो इन सभी पोस्ट में जो है मनरेगा के द्वारा बोकारो डिस्ट्रिक्ट में रिक्वायरमेंट यहाँ पे निकाली गई, ठीक है। और दोस्तों इसमें जो है आपको अच्छी सैलरी आपको यहाँ पे दी जा रही है। लाइक अगर आप जिस भी पोस्ट में सिलेक्टेड होते हैं तो उसके अंतर्गत जो है आपको यहाँ पे सैलरी दी जा रही है। तो कौन से कैंडिडेट आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे, क्या क्वालिफिकेशंस आपको यहाँ पे ली जा रही है, अप्लाई कैसे करने हैं, एप्लीकेशंस भी यहाँ पे ली जा रही है या फिर नहीं, तो सारा डिटेल्स आपको इस वीडियो में आगे यहाँ पे देने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट होगी कि वीडियो को आप लाइक कर दें और वीडियो थोड़ी सी भी अगर आपके लिए इन्फॉर्मेटिव लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन होगा उसको भी क्लिक करके ऑल पे प्रेस कर लें, जिससे कि कोई भी झारखंड की गवर्नमेंट या फिर प्राइवेट जॉब की इन्फॉर्मेशन आती या फिर किसी भी प्रकार की इंपॉर्टेंट नोटिस आएगी तो सबसे पहले आपको यहाँ पे मिल जाया करेगी। तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें। सो देखिए दोस्तों, ये जो है इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन से जो रिसेंटली में जिला ग्रामीण विकास अभिकरण बोकारो के द्वारा यहाँ पे जो है मनरेगा की भर्ती के लिए यहाँ पे जो है निकाली गई है, ठीक है दोस्तों। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम यानी कि मनरेगा के अंतर्गत जो भी यहाँ पे योजनाएं होती है उन सभी वर्क को जो है सुचारू रूप से जो है ग्राम पंचायत या फिर प्रखंडों में जो है यहाँ पे संचालित करने के लिए इन सभी वर्क को जो है अच्छी तरह से हो सके, इसके लिए जो है तकनीकी सहायक, तकनीकी सहायक जो कनीय अभियंता है, लेखा सहायक, इन सभी की पोस्ट की जो है यहाँ पे भर्ती की जा रही है, ठीक है। इसमें देख पा रहे कि जो यहाँ पे पोस्ट दी गई है जो सहायक अभियंता के लिए, इसमें जो है अनारक्षित के लिए यहाँ पे जो है चार सीटें रखी गई है। अनुसूचित जनजाति के लिए जो है यहाँ पे एक सीटें हैं, अनुसूचित जाति के लिए यहाँ पे जो है एक सीटें हैं, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए यहाँ पे जो है एक सीटें हैं। तो टोटल यहाँ पे जो है सात सीटें यहाँ पे निकाली गई है सहायक अभियंता की पोस्ट के लिए। वहीं पे जो कनीय अभियंता की पोस्ट है इसमें जो है टोटल यहाँ पे देख पा रहे हो कि थर्टी थ्री सीटें हैं, जिसमें कि अनारक्षित की कैटेगरी के लिए यहाँ पे जो है सोलह सीटें हैं, अनुसूचित जनजाति के लिए यहाँ पे जो है चार सीटें हैं, अनुसूचित जाति के लिए छः सीटें हैं, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के कैंडिडेट के लिए यहाँ पे जो है तीन सीटें हैं एंड पिछड़ा वर्ग के लिए जो है यहाँ पे चार सीटें हैं। तो टोटल यहाँ पे जो है थर्टी थ्री सीटें जो है यहाँ पे कनीय अभियंता की पोस्ट के लिए निकाली गई है। वहीं पे लेखा सहायक की पोस्ट के लिए यहाँ पे जो है अनारक्षित में यहाँ पे दो सीटें हैं एंड अत्यंत पिछड़ा वर्ग एंड पिछड़ा वर्ग में जो है एक एक सीटें यहाँ पे निर्धारित की गई है। एंड जो लोग दिव्यांगजन होंगे उन सभी के लिए भी आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे टोटल यहाँ पे जो है दो सीटें यहाँ पे निर्धारित की गई है। तो जो बोकारो डिस्ट्रिक्ट के द्वारा जो रिक्वायरमेंट यहाँ पे निकाली गई है लगभग जो है फोर्टी सिक्स पोस्ट के जो यहाँ पे जो है रिक्वायरमेंट निकाली गई है। तो आप जिस भी कैटेगरी से होंगे तो उसके अकॉर्डिंग जो है आप कैटेगरी के अनुसार यहाँ पे सीटें भी देख करके आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको यहाँ पे ली जा रही है इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, तो अगर आप यहाँ पे तकनीकी सहायक करनी जो सहायक अभियंता की पोस्ट है इसमें अगर आप अप्लाई करते हैं तो इसके लिए जो शैक्षणिक योग्यता आपका यहाँ पे ली जा रही है तो अनिवार्य योग्यता जो है आप किसी भी सर, सरकारी मान्यता प्राप्त संस्थान से जो है सिविल संकाय में अगर आप जो है बीई बीटेक कर रखे होंगे तो आप बिल्कुल जो है इसके लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। ये तो आपकी अनिवार्य योग्यता आपको यहाँ पे रखी गई है। वहीं पे इसमें अतिरिक्त योग्यता जो आपका यहाँ पे ली जा रही है, तो अगर आप किसी भी सरकारी मान्यता प्राप्त जो संस्थान होती है इसमें जो है सिविल संकाय में अगर आप जो है एम टेक तथा P G D C A या फिर M C A, M S C computer science ये सब अगर आप कर रखे होंगे या फिर इनमें से एम सी ए जो एम एस सी कंप्यूटर को समान योग्यता, ये सभी में से कोई भी अगर आपके यहाँ पे आपके पास अगर अतिरिक्त योग्यता होगी तो आप जो सहायक अभियंता की पोस्ट की इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। सेकंड जो आपका यहाँ पे पोस्ट है जो कनीय अभियंता की पोस्ट के लिए, इसमें आप देख पा रही जो क्वालिफिकेशंस जो अनिवार्य योग्यता आपको यहाँ पे दी जा रही है, तो इसमें भी जो है आपका सिविल संकाय में जो है डिप्लोमा उत्तीर्ण होनी चाहिए। तो अगर आप डिप्लोमा ब्रांच में, अगर आप सिविल ब्रांच में अगर आप डिप्लोमा कर रखे होंगे एंड साथ में अगर आप जो है जो ये अतिरिक्त योग्यता आपका यहाँ पे ली जा रही है, तो जो बी ई बी टेक अगर आप सिविल में किए होंगे या फिर बी सी ए किए होंगे या फिर B S C computer, B S C computer honours, ये सभी आपको यहाँ पे जो आपका अतिरिक्त योग्यता आपको यहाँ पे शो कर रही है, इनमें कोई भी अगर आपके यहाँ पे अतिरिक्त योग्यता होगी तो आप बिल्कुल जो है कनीय अभियंता की पोस्ट के लिए जो है आवेदन कर सकते हैं। एंड जो नेक्स्ट यहाँ पे पोस्ट है लेखा सहायक की पोस्ट है, इसमें जो कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं उसके लिए जो यहाँ पे क्वालिफिकेशन जो अनिवार्य योग्यता रखी गई है, तो आप किसी भी सरकारी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या फिर संस्थान से जो है बीकॉम ऑनर्स या फिर सामान्य बीकॉम ऑनर्स में जो है न्यूनतम 55 अंकों के साथ अगर आप उत्तीर्ण क्यों होंगे तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। और वहीं कैंडिडेट जो लोग यहाँ पे 55 अंकों के साथ अगर आपका यहाँ पे बीकॉम नहीं उत्तीर्ण हुए होंगे एंड जो लोग यहाँ पे एमकॉम किए होंगे तो उनका जो है परसेंटेज को यहाँ पे देख पा के फाइव परसेंट घटा कर को जो है आपका यहाँ पे एलिजिबल माने जाएंगे। तो इस प्रकार से जो है आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ में आपकी जो अतिरिक्त योग्यता आपका होनी चाहिए लेखा सहायक की पोस्ट के लिए बीकॉम या फिर एमकॉम होने के साथ साथ, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि जो अतिरिक्त योग्यता आपको ली गई है एमकॉम या फिर बीसीए तथा MCA, PGDCA, MSc, ये सभी जो है आपका यहाँ पे अतिरिक्त योग्यता आपको रखी गई है लेखा सहायक की पोस्ट के लिए। तो आपका कोई भी यहाँ पे अतिरिक्त योग्यता होगी इनमें से तो आप बिल्कुल जो है इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। ये इसकी जो क्राइटेरिया आपका यहाँ पे रखी गई है, तो आपका पोस्ट या जो आपका यहाँ पे दी गई है कैटेगरी के अनुसार जो है आपका एज की क्राइटेरिया रखी गई है। तो न्यूनतम आप किसी भी पोस्ट में किसी भी कैटेगरी से होंगे तो न्यूनतम आपकी 18 ईयर्स न्यूनतम एज यहाँ पे होनी चाहिए। वहीं पे मैक्सिमम जो है अनारक्षित कैटेगरी के लिए यहाँ पे जो है 35 ईयर्स यहाँ पे मैक्सिमम एज रखी गई है। अत्यंत पिछड़ा वर्ग या फिर पिछड़ा वर्ग के लिए जो है 37 ईयर्स मैक्सिमम एज रखी गई है। महिला अगर आप अनारक्षित या फिर पिछड़ा वर्ग या फिर जो है अत्यंत पिछड़ा वर्ग की कैंडिडेट होंगे महिला कैंडिडेट में, उन सभी के लिए 38 ईयर्स मैक्सिमम एज यहाँ पे रखी गई है। अनुसूचित जाति या फिर अनुसूचित जनजाति पुरुष या फिर फीमेल दोनों के लिए जो है 40 ईयर्स यहाँ पे रखी गई है। वहीं पे अगर आप दिव्यांगजन होंगे तो उन सभी के लिए भी जो है यहाँ पे मैक्सिमम एज निर्धारित की गई है। तो आप अपने अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे देख करके एज की क्राइटेरिया में जो है अप्लाई कर सकते हैं। जो सैलरी आपको यहाँ पे प्रोवाइड की जा रही है तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि जो लोग यहाँ पे सहायक अभियंता में सिलेक्टेड होते हैं तो उनको जो है उन्नीस हज़ार दो सौ चौंतीस रुपया आपको पर मंथ सैलरी आपको यहाँ पे दी जाएगी।
वहीं पे जो लोग कन्या अभियंता की पोस्ट में सिलेक्टेड होती हैं उनको जो है स्टार्टिंग में देख पा रहे हो कि सत्रह हज़ार पाँच सौ बीस रुपये आपको यहाँ पे जो है सैलरी दी जाएगी। एंड जो लोग यहाँ पे जो है एक्सपीरियंस अगर आप इसमें शो करते हैं तो एक्सपीरियंस के अनुसार भी आपका यहाँ पे जो है सैलरी प्रोवाइड की जा रही है। तो आप अपना एक्सपीरियंस एंड जो लोग यहाँ पे अप्लाई करते हैं जिस टाइप का यहाँ पे फाइव अगर लेस देन फाइव ईयर्स की एक्सपीरियंस होगी उनको यहाँ पे ये आपका सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। एंड फाइव ईयर से मोर अगर आपका यहाँ पे एक्सपीरियंस रहती है तो उनको यहाँ पे इस प्रकार की जो है आपका सैलरी प्रोवाइड की जा रही है। तो आप अपना एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग जो है आप इसमें सैलरी भी देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आप अगर एक डिस्ट्रिक्ट से अगर आप कोई अलग डिस्ट्रिक्ट में अप्लाई करना चाहते हैं, जो भी यहाँ पे मनरेगा के द्वारा जो है झारखंड में सभी डिस्ट्रिक्ट के लिए यहाँ पे जो रिक्वायरमेंट निकाली गई है, तो आप एक पोस्ट में जो है एक ही डिस्ट्रिक्ट के लिए आवेदन कीजिएगा। अगर आप एक ही पोस्ट के लिए अलग अलग जो डिस्ट्रिक्ट में अगर आवेदन करते हैं तो आपका जो है हर डिस्ट्रिक्ट के जो आवेदन कीजिएगा सभी को जो है आपको यहाँ पे रद्द की जाएगी एंड कानूनी तौर पे जो है आपके ऊपर कार्रवाई भी की जा सकती है। तो आप याद रखिएगा कि आप किसी भी जो यहाँ पे पोस्ट निकाली गई है जो हर एक डिस्ट्रिक्ट के लिए निकाली गई है तो आप एक ही डिस्ट्रिक्ट के लिए जो है आप इस पोस्ट में आवेदन कीजिएगा। अगर आप एलिजिबल होंगे तो आप जो है जो यहाँ पे पोस्ट निकाली गई है लाइक यहाँ पे लेखा सहायक, तो अनदर पोस्ट के लिए जो है आप अप्लाई कर सकते हैं अनदर डिस्ट्रिक्ट के लिए, तो आप एक ही पोस्ट में जो है आवेदन नहीं कीजिएगा। ठीक है, तो इस प्रकार जो है आप ध्यान में रख करके जो है आप इसमें आवेदन कीजिएगा। इसमें जो सिलेक्शन की प्रोसेस आपका यहाँ पे होने वाली है, जो आपकी शैक्षणिक एंड जो आपका एक्सपीरियंस होगा उसी के बेसिस पे जो है आपका परसेंटेज आए होंगे, उसी के आधार पर जो है आपको यहाँ पे सिलेक्शन होने वाली है। तो इसमें किसी भी प्रकार की जो है रिटर्न टेस्ट आपको यहाँ पे नहीं ली जा रही है, सीधी भर्ती है। जो आपका शैक्षणिक योग्यता में जो परसेंटेज आए होंगे उसी के बेसिस पे जो है आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगी। स्टार्टिंग में जो है आपको यहाँ पे एक वर्ष के लिए जो है यहाँ पे नियुक्ति की जाएगी। उसके बाद जैसा आपका यहाँ पे वर्क में परफॉर्मेंस होता है, यहाँ पे आपका वर्क में संतोषजनक यहाँ पे पाई जाती है, उसके बाद जो है आपको यहाँ पे एक्सटेंड की जाएगी। ठीक है दोस्तों, कौन कौन से डॉक्यूमेंट जो है आपको इसके साथ अटैच करनी होगी, संकलन करनी होगी, तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पे दी गई है कि आवेदन पत्र के साथ जो है आपका सभी जो आपका यहाँ पे प्रमाण पत्र आपको यहाँ पे दी गई है, लाइक यहाँ पे जो है आवासीय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, दिव्यांग अगर आप होंगे तो दिव्यांगजन का यहाँ पे जो है प्रमाण पत्र आपको अटैच करनी होगी। ये सभी जो छाया प्रति आपको यहाँ पे दी गई है, ये सभी डॉक्यूमेंट्स जो है आपको यहाँ पे संकलन करना होगा। ठीक है दोस्तों, इस फॉर्म को जो है आपको ऑनलाइन मोड पे ही जो है आपको यह आवेदन करना है। देख पा रहे कि उपरोक्त पदों पर संविदा के आधार पर जो है नियुक्ति है तो आवेदन पत्र ऑनलाइन यहाँ पे जो इसकी ऑफिशियल पोर्टल दी गई है ऑनलाइन करने के लिए, तो 27 सितंबर से लेकर जो है 21 अक्टूबर तक जो है इस फॉर्म को आप ऑनलाइन आवेदन यहाँ पे समर्पित कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, नीचे में आप देख पा रहे कि हर पोस्ट के लिए जो है आपको अलग अलग आवेदन पत्र जो है आपको यहाँ पे प्रपत्र दी गई है। एप्लीकेशन का फॉर्मेट है, लाइक यहाँ पे तकनीक की सहायक की पोस्ट में अप्लाई करते हैं जो कि यहाँ पे सहायक अभियंता की पोस्ट के लिए, तो ये सब आपका एप्लीकेशन का फॉर्मेट का डिटेल्स आपको यहाँ पे दी गई है। एंड जो लोग यहाँ पे तकनीकी सहायक जो कनीय अभियंता की पोस्ट के लिए आवेदन करते हैं तो उसके लिए भी जो है यहाँ पे अलग आवेदन जो प्रपत्र आपको यहाँ पे दी गई है, तो यहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देख पा रहे कि जो लेखा सहायक के यहाँ पे एप्लीकेशंस का फॉर्मेट है, तो ये जो भी पोस्ट में अप्लाई करते हैं उसका डिटेल्स जो है ये आप यहाँ से देख सकते हैं। इसके साथ जो है आपको फिल करना है एंड जो आवेदन पत्र होगा, जो आपका डॉक्यूमेंट्स होगा, उसको भी जो है आपको संकलन करना होगा, ठीक है। तो अगर आप एलिजिबल होंगे जिस भी पोस्ट के लिए तो उसके लिए जो है आपको आवेदन कर सकते हैं। इक्कीस अक्टूबर जो है इस फॉर्म को भरने की लास्ट डेट यहाँ पे दी गई है। तो I hope कि पूरी प्रोसेस आपको यहाँ पे समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर आपके मन में किसी भी प्रकार के डाउट रह जाती है इस फॉर्म के रिगार्डिंग तो आप हमें comment करके पूछ सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना और अपने साथ अपने ज़रूरतमंद दोस्तों को भी शेयर करना। और अगर चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन को भी प्रेस कर लें।